नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम बात करेंगे Type of Belt Drive और Type of Belts की तो ये क्या होती है सबसे पहले बात करती है Belt Drive की अब देखे इसके अंदर तीन हमारे पास आती है Light Drive, Medium Drive और Heavy Drive अब ये जो Light Drive है ये क्या है ये यूज होती है अगर हमें Small Power को Transmit करना हो तो जो Small Power को अगर हम Transmit करना चाते हैं तो इसका यूज किया जाता है Small Power को Transmit करने के लिए लेकिन इसके लिए जो Belt Speed होती है जैसे कि हमने बात किया कि जो Light Drive है इसके अंदर जो Belt की Speed होगी वो होती है 10 मीटर पर सेकंड तक की Speed होती है बस तो इसके अंदर जो ये यूज की जाती है Agriculture Machines के अंदर या Small Machine Tools के अंदर ये यूज की जाती है तो Light Drive Small Power को Transmit करने के काम आती है कितनी Belt Speed के उपर 10 मीटर पर सेकंड तक की Belt Speed के उपर उसके बाद आती है Medium Drive अब Medium Drive क्या है अगर हमें Medium Power को Transmit करना हो जैसा कि इसको नाम दिया गया है कि अगर हमें Medium Power को Transmit करना है एक जगा से दूसरी जगा तो Medium Drive उसको हम बोलते है और कितनी Belt Speed पर ये काम करती है ये 10 मीटर पर सेकंड तक था तो ये 10 मीटर पर सेकंड से लेके ये हमारी 22 मीटर पर सेकंड तक काम करती है इतनी Speed के ओपर ये काम करती है तो ये भी आपने Machine Tools के अंदर देखी होगी इसी तरह से Heavy Drives जो है Heavy Drive क्या होता है अगर हमें Large Power को Transmit करना है तो उसके लिए हम Heavy Drive का यूज़ करते हैं Large Power को Transmit करना है अब जो Medium Time थी वो 22 मीटर पर सेकंड तक था तो ये जो है Above 22 मीटर पर सेकंड है उससे उपर की Belt Speed के ओपर काम करती है तो Above होना चाहिए इससे 22 मीटर पर सेकंड से जादा की Belt Speed पर ये काम कर देती है जैसा कि आपने Compressor Generators इनके अंदर देखा होगा तो Light Drive, Medium Drive और Heavy Drive को आप इस तरह से दिखा सकते हैं उसके पालबाज करते हैं Flat Belt, V Belt और Circular Belt की अब देखिए जो Flat Belt है ये आपने हर जगह देखी होगी लगबग तो जो Flat Belt है जादा तर ही ये Factories में यूज होती है Workshops में भी यूज होती है और ये Moderate Amount of Power को Transmit करने के काम आती है तो इसके थुरू हम Moderate Amount of Power को Transmit कर सकते हैं एक पुली से दूसरी पुली पे आपने किस तरह से लगई होगी इस तरह से तो Flat Belt आप इसको बोलते हैं इस तरह से एक बड़ी पुली है छोटी पुली है उनों के बीच में ये जो बैल्ट लगी है ये Flat Belt होती है अब देखिए जो एक पुली से दूसरी पुली के बीच में जो है इनका जो डिस्टेंस है वो 8 मीटर से जादा नहीं होना चाहिए तो हमें ये ध्यान लगना है कि 8 मीटर तक ही चल जाएगा लेकिन 8 मीटर से जादा नहीं हो तो उसके लिए जो Flat Belt है यूज की जाती है बात कर लेते हैं V-Welt की अब जो V-Welt है ये भी जादा तर खट्री और वर्षोप्स में यूज की जाती है ये भी Moderate Amount of Power को Transmit करने के काम आती है लेकिन जो एक पुली से दूसरी पुली में जब हम Transmit करते हैं यहां पे जो दोनों पुली हैं काफी पास होने चाहिए तो काफी पास होने चाहिए तो वहां पे ये Transmit करते है और जो V-Welt है उसकी जो Shape है आपको इस तरह की दिखाई देगी इस तरह की आप इसको गध्यान से देखेंगे तो इस तरह की वह आपको दिखती है तो इस तरह की जो Shape है उसकी आपको दिखाई देती है इस तरह से ऊपर से जादा होती है थोड़ा नीचे से इस तरह से एक एंगल बना होता है तो उपर से और नीचे से प्रांस्मेट करना चाहते हैं ताकि वहाँ स्लिपे जिन्वा हो तो उसके लिए जो वी बैल्ट का यूज किया जाता है इसके अंदर जो पुली होती है वो भी फोड़ी डिफरेंट टाइट की यूज की जाती है उनकी वी जो शेप होती है वो इस तरह की होती है कि जो इसको आप इस तरह की जो भी शेप ये इसको प्रवाइड करती है जैसे है इस तरह की शेप होती है जिसके बीच में यहां पर वी बैल्ट का आप यूज कर लेते हैं तो इस तरह से ये भी इसको सुपोड देती है और अब अच्छी पावर को एक जगा से दूसरी जगा में ट्रा जादा मॉंट ओपावर, अगर हमें great amount of power को अगर transmit करना हो, तो circular belt का use होता है, तो great amount of power को transmit करने के लिए, एक पुली से दूसरी पुली पे, और जो दोनों पुली है, वो ही जैसे कि इसके अंदर था, कि जो हमारे 8 meter तक था ये, लेकिन इसके अंदर जो हम use कर देते हैं, कि more than 8 meter जो apart हैं, उसके लिए use किया जाता है, कि जादा हो, अगर 8 meter से जादा दूर हो pullies, तो हम circular belt का use कर लेते हैं, अब ये circular belt है, आप सको काट के इस तरह से देख सकते हैं, इसके cross section दिखाया गया है, यानि कि अगर आप सको काटेंगे, तो इस तरह की होती है, और circular shape में ही होती ह इसलिए circular belt इसको बोल दिया गया है, ये उसके cross section दिखाये गया है, कि ये circular है, ये V shape का होगा, इस तरह से cross section जो होगा, ये flat है, तो flat belt और जो V belt है, और circular belt और rope की type में आप इसको बोल सकते हैं, ये जो चीजे हैं, अलग-अलग distance के लिए अलग-अलग use की जाती हैं, ये इसम पास पास होने चाहिए, जो pullies हैं, और यहां पे circular belt जो है, अगर हम use करते हैं, तो दो pulley आप मिटर से जादा दूर हो सकती है, तो इस तरह से आप use कर सकते हैं, कुछ V belts के अंदर groove भी कटे होते हैं, वो भी आप देख सकते हैं, तो कहीं तरह कि ये sizes में आती हैं, अलग- हैं, तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज्यादा अप्रेटिड वीडियो के लिए आप हमारे चैनल learn and grow पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, thank you